Hello my dear CUET aspirants, मैं अमित चौधरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हिमालय एडु हब के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि आप थंबनेल के अंदर देख पा रहे हैं, आज के इस वीडियो में अपन चर्चा करने वाले हैं CUET UG 2024 के रिजल्ट के बारे में। कुछ ऑथेंटिक सोर्स से हमें जो खबरें मिली है उसके बारे में अपन चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि नीट एग्जाम का जो छाया है वह CUET पर भी छाया है। किस प्रकार से छाया है यह भी अपन चर्चा करने वाले हैं। बच्चों, एनटीए ने CUET से पहले नीट की एग्जाम करवाई थी। अगर देखा जाए तो नीट की एग्जाम में काफी गड़बड़ी थी, नीट की एग्जाम काफी विवादों में थी, वह रिजल्ट काफी विवादों में था। इसलिए एनटीए बिल्कुल भी नहीं चाहता कि CUET UG का जो रिजल्ट है वह भी किसी प्रकार के विवाद के अंदर आए और एनटीए को एक बार फिर से घेर लिया जाए। इस प्रकार की चीजें एनटीए कदापि नहीं चाहता। एनटीए के कुछ वरिष्ठ अधिकारियों का यह कहना है कि निम्न स्तर से उच्च स्तर की जो जांच है वह चल रही है, हमारी विषय विशेषज्ञों द्वारा ओएमआर की जांच पड़ताल की जा रही है। तो आप में से जो विद्यार्थी नए हैं, हमसे आज पहली बार जुड़े हैं, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देंगे, क्योंकि हर एक अपडेट, हर एक ऑथेंटिक न्यूज सबसे पहले हम ही आपके पास में पहुंचाएंगे। साथ साथ में आप वीडियो को लाइक कर देंगे। डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे और हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे। एक बार रुकिए, वीडियो खत्म नहीं हुआ है, मैं आपको एक न्यूज कटिंग और दिखाता हूं जिसमें दिया हुआ है कि इस रिजल्ट की वजह से देश के दो सौ बयासी विश्वविद्यालय हैं जिनमें प्रवेश प्रक्रिया जो है वह अटकी हुई है। तो देखिए दोस्तों, अपन बात कर रहे हैं आज की इस न्यूज कटिंग की। इसमें लिखा हुआ है, नतीजों में देरी से दो सौ बयासी विश्वविद्यालयों में दाखिला प्रक्रिया अटकी, प्रवेश प्रक्रिया इसमें अटक चुकी है। तो इसमें अगर अपन बात करें कि CUET UG नतीजों में देरी से दो सौ बयासी विश्वविद्यालयों में स्नातक दाखिला प्रक्रिया अटक गई है, लेकिन बताया जा रहा है कि छात्रों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, नतीजे जारी होने पर उन्हें दाखिला प्रक्रिया पूरी करने के लिए प्राप्त समय मिलेगा। तो किसी भी बच्चे को परेशान होने की जरूरत नहीं है कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रही थी फलानी फलानी यूनिवर्सिटी में और फिलहाल वो बंद हो चुकी है, तो हम क्या करें, कुछ मत करो, एकदम चिल रहो, आपका रिजल्ट आएगा, टेंशन मत लो भाई। आपको मैं काफी बार बता चुका हूं, आप तो बस अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार रखो, क्योंकि वहां मैं आपकी हेल्प नहीं कर सकता, यहां मैं आपको हर एक अपडेट देता रहूंगा, कैसे आपको कौन सी प्रोसेस किस प्रकार से करनी है, कौन कौन सी यूनिवर्सिटी की आपको काउंसलिंग करनी है, वो सारी जानकारी मैं आपको यहीं यूट्यूब पे देता रहता हूं। आपको तो सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वह जमा के रखने हैं, वो टेंशन मत लो कौन सी यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन क्लोज हो गया, कौन सी में ओपन है, जिनमें हो गया क्लोज वो ओपन जरूर होगा। ठीक है, बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिन्होंने अपना कंप्लीट जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है वो सारा का सारा ही ओपन कर रखा है, लेकिन अपन उसमें आगे बढ़ नहीं पाते क्योंकि उसमें मांगता है CUET स्कोर कार्ड जो अपने पास है नहीं। तो स्कोर कार्ड आने के बाद ही हमें स्कोर कार्ड के वहां कॉलम के अंदर अपने नंबर लगाने हैं और उसके बाद में अपन आगे बढ़ेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी दिल्ली, वो उन्होंने अपना स्कोर कार्ड मांगा, जामिया मिलिया इस्लामिया ने भी ऐसा कर रखा है। चलिए इस खबर को अगर अपन थोड़ा सा आगे बढ़े तो नतीजों में देरी का सबसे ज्यादा असर DU, JNU, Hemvati Nandan Bahuguna Garhwal विश्वविद्यालय, धर्मशाला, अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ, इलाहाबाद, बीएचयू, अलीगढ़, जामिया मिलिया इस्लामिया, विश्व भारती और राजस्थान समेत अनेक छियालीस विश्वविद्यालय जो है वो इनसे प्रभावित होंगे, क्योंकि 1 अगस्त और 16 अगस्त ये दो डेट ऐसी हैं, कुछ यूनिवर्सिटी में 1 अगस्त से नए सेशन स्टार्ट हो जाएंगे और कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जिनमें 16 अगस्त से नए सेशन स्टार्ट हो जाएंगे। और यह काउंसलिंग की प्रक्रिया 10 से 15 दिन की काउंसलिंग की प्रक्रिया रहती है। अभी प्रोविजनल आंसर किया गया, फिर अपन उस पर ऑब्जेक्शन लगाएंगे, फिर फाइनल आंसर किया गया, फिर एक दो दिन का गैप होगा, फिर आपके स्कोर कार्ड जारी होंगे और उसके बाद में अलग अलग यूनिवर्सिटी अपने पोर्टल्स ओपन करेंगे। First round counselling, second round counselling, कुछ यूनिवर्सिटी तीन तीन राउंड करती हैं, चार चार राउंड भी काउंसलिंग के होते हैं, जहां पे खूब सारी सीटें होती हैं, काफी सारी अपॉर्चुनिटीज होती हैं, काफी सारे कोर्सेज होते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार की न्यूज से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, उस लिंक पे क्लिक कीजिए और टेलीग्राम चैनल पे फटाफट आ जाइए। जैसे ही आपका रिजल्ट आता है हम हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप सभी को अपडेट कर देंगे। साथ साथ में मैं यूट्यूब पे लाइव आके आपको बता दूंगा किस प्रकार से आपको अपना रिजल्ट चेक करना और किस प्रकार से आपको कौन कौन से क्वेश्चंस के ऊपर आपको ऑब्जेक्शंस लगाने हैं। तो गाइज मिलते हैं जल्दी ही किसी अगली इंफॉर्मेशन के साथ में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।